गुड मॉर्निंग, मैं हूँ गजानत वर्मा, कक्षा, बारा के लिए, विशे, अनिवार हिंदी, पुष्तक, सर्जन, पाठ, पंद्रे, टोपिक, तोलिय, लेखकार, उपेंद्रनाथ, अस्क देखेगा, आज से पूरो पहले वाई टोपिक में हम पढ़ रहे थे, कि मंगला और मधु के बीच में किस परकार से, किस परकार की बातें हो रही थी, अपने आपको बदलने के लिए, सिध्धानतों को बदलने के लिए, जिस परकार से मधु ये प्रियास कर रही थी, किन्तु फिर भी इस प्रियास के भीतर उनको बहुत बुरा लग रहा था, क्योंकि वह सपाई के सिध्धानत को नहीं छोड़ना चाती थी, वह चाती थी, जिस सपाई के रास्ते पर मैं चली हूँ, मेरा परिवार सपाई पसंद करता है, मैं पसंद करती हूँ, और मैं ये अच्छी आदत दूसरे लोगों को भी सिखाने का प्रियास करूँगी, दूसरे लोगों को भी सिखाऊंगी, ये उनका प्रियास था, और इस प्रकार से वसंत को भी वो सफाई के बारें बताना चाहती थी कि सफाई इनसान के जिवन में होनी चाहिए उन्हें कई उधान दिये कुटा भी अपनी जगर बैठता है तो दुम हिला करके बैठता है लेकिन जिस सफाई को लेकर के मधू और वसंत में चर्चा होती जिसके कारण दोनों में बहुत ज़्यादा नोक चोक होती थी और वो गए तो थे वसंत अपने काम से क्योंकि उनका मैनेजर बिमार था इसलिए उनको उस स्थान को छोड़के दिली छोड़कर के बंदर जाना पड़ा लेकिन मधू ने मैसुस किया कि मुझसे वो नाराज होकर चले गए है वो समझते हैं कि मुझसे घ्रणा करती हूँ नफरत करती हूँ मैं उनसे स्नेय नहीं करती मैं प्रेम नहीं करती ऐसा मदू सोचती है इस कारण से उन्होंने धीरे धीरे अपने विचारों को अपने सिधानतों को बदलने का प्रियास किया अचानक तो नहीं लेकिन धीरे धीरे जो वसंतों उनके बीच में चर्चा होती थी उनको बदलने का प्रियास करती है जिस परकार से सुरोर चिंती आती तो उन्होंने टेबल कुर्शी पर ने बिठा करके सीधे बिस्तर में बिठाया हाथ पायों पर नहीं धोने दिया इसके अलावा चाय नास्ता भी उन्होंने पिस्तर पर ही करवाया तो वो चाहती है जबकि इस परक्रिया के कारण मधु को अपनी सहेलियों से भी सुनना पड़ा कि तुम तो कितनी सिध्धानत वादी थी फिर भी अपने सिध्धानतों को आपने कैसे बदल लिया ये सारी बातें सुनने के लिए मिली और उनकी सहेलियों ने उनकी सक्यों ने कहा कि आप अपने आपको इतना कैसे बदलते सकती हैं आप तो बहुत ज़्यदा सपाई का धान रखती थी जीवन में इनसान को सिध्धानतों के बलबूते पर चलना चाये लेकिन फिर भी उनने कहा इनसान को मद्धे का रास्ता अपनाना चीए जिसके कारण सफाई के चकर में रिष्टे खराब ने हो जाए और बात चईवी थी क्योंकि सफाई के चकर में इनके आपस में एक तरसे रिष्टे खराब होती जा रहे थे आपस में टक्राउट होती जा रही थी जिसके कांट दिन बर इन में जगड़ा होता था इसलिए इन्होंने अपने आपको बदलने के लिए ऐसा किया उन्होंने सोचा कि किस प्रकार से इस सफाई के चक्र में मुझे लड़कर के छोड़कर के चलेगे कि इसा नहीं था वशंद को काम से ही बहर जाना पड़ा इसका अर्थ ही नहीं था कि उनसे प्रेम नहीं करते थे उन्हें पत्र लिखा समय कम था इसलिए पत्र में किया कि उन्हें संक्षित बहसा को प्योग किया किन्तु मदुक ऐसा मैसुस हुआ कि जाने के पसा तो उन्हें पत्तर भी लिखा तो पत्तर में पूरी बाते ने लिखी बलकि उन्होंने पत्तर में बहुती कम बाते लिखिये ऐसी इस्तिती में वो मुझसे नाराज है और इन्ही बातों को जानने के लिए वो मंगला से प्रस्टन कर रही थी अब देखी आगे अब देखेगा कि इतनी बाते हो रितन को पता लग गया था कि वसंत आने वाला है दरवाजा अचानक खुलता है और वसं प्रवेश करता है इससे पूरो देखे आज जो आपको बताया जा रहा है पार्ट नंबर पांच इस पार्ट को पांच भगूम बाट दिया है पार्ट पांच दरवाजा अचानक खुलता है और वसंत प्रवेश करता है वसंत हेलो मधू क्या हाल चाल है जनाब की मंगला से मंगला तांगे से सामान उतरवाओ और जैब से पैसे निकालते वे कहा और ये लो डेड रुपई है तांगे वाले को दे दो मंगला पैसे लेकर चली जाती है वसंत फिर मधू के पास आते वे कहो भाई क्या हाल चाल है ये सूरत कैसे रोणी बना रखिये जी कुछ खराब है क्या जी कुछ खराब है क्या उन्हें का रहे भाई तुमारी जो सूरत है रोणी जैसी बनी वी है और तुमारा स्वास्ता तो ठीक है क्या तुमारा जी तो खराब नहीं हो रहा इस तरह से क्या की वसंत ने आकर के मदू से कहा मदू ने का जो इस बीच पलंग से उतरग आई है हसने का प्रियास करते वी अर्ता तो पलंग पर लेटी भी थी और ऐसी स्थिति में पलंग से उतरने का प्रियास करती है और मदू ने का सूका जाड़ा पढ़ रहा है जुखाम है मुझे तीन-चार दिन से उन्हें का बहुत ज़्यादा सर्दी है और तीन-चार दिन से मुझे जुखाम भी है उन्होंने वसन से का कि बहुत ज़्यादा सर्दी पढ़े सूका जाड़ा पढ़ रहा है और तीन-चार दिन से मुझे जुखाम है इसलिए विस्तर पर लेटी हूँ और मेरे चेहरे पे जो आपको एक मतलब मासूमियत चेहरे पर ऐसे मतलब खुश हाली निजर नहीं आ रिया वसन का मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि अपने स्वास्त का धान रखा करो सेहत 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 दुनिया में जो कुछ है सेहत है अर्तात इंसान को अपने स्वास्ता के बारे में ध्यान रखना चाहिए सबसे बड़ी चीज होती है सेहत और आपको सेहत का ध्यान रखना चाहिए वो कहना चाहते हैं कि तुम्हें अपने सेहत का ध्यान नहीं रखती जिवमित तुम्हारी ये सपाई और सुगर्टा ये नजाकत ने इतना काम नहें देगी जितना सेहत वो कहना चाहते हैं कि आप सफाई पे धान देती हैं सुगर्टा अपने आपको सुंदर बनाने के लिए नजाकते सुकोमलता आप दिखाती है ये जीवन में इतना काम नहीं देती जितना सेहत क्योंकि ये दिखने में बाहर की सुन्दरता है लेकिन सेहत तो अंदर से है उनका कहना ये था कि जिस प्रकार से पेड़ की जड़ में अगर पानी डालेंगे तो उसको ज़्यादा चमकाने की आवसकता नहीं है क्योंकि पेड़ अपने आप स्वेस्थ नजर आएगा लेकिन वही पानी हम पतियों पर डालियों पर इस तरह से डालेंगे तो पेड़ का कोई मतलब नहीं है अरता तो उनकी जड़ में पानी डालो यह कहना चाते हैं कि मनुस्यों को सबसे पहले अपनी सिहत का धान रखना चाहिए यदि यही ठीक नहीं रहती तो यह सब किस काम की और अगर ठीक है तो फिर इनकी कोई जरुवत नहीं सबसे बड़ी चीज है कि इनसान स्वास्ता का धान रखे सेथ का धान रखे तो बहारी तड़क बड़क से कोई मतलब नहीं है ऐसे इस्तिति में अपनी सेथ का इनसान को पूरा धान रखना जाए अपने कथन की बारी की का स्वेम ही आनन लेता है और फिर जैसे उसने पहली बार कमरे को अच्छी तरह देखा हो अरे यह काया पलट कैसी यह पलंग ड्रोइंग रूम में कैसे आ गया और यह ट्रे और प्याले कहने का मतलब जिस ड्रोइंग रूम को छोड़कर के गए थे उन्होंने उस विवस्ता को मदूने उनके जाने के पसाथ पूरी को बदल डाली कि किसी भी प्रकार वशंत को किसी तरह की तकलीफ नहीं हो और उनके जाने के पसाथ जिस प्रकार से जो जीवन यापन वशंत करता था ठीक उसी प्रकार से अपने आपको बदलने का प्रियास भी उन्हें कहा और इस विवस्ता से जो विवस्ता जाने के पसाथ उन्होंने आकर के देखी है वसंत उस विवस्ता से बहुत खुश होता है और उन्हें का मदोशे का मैंने पलंग इदरी बिचा दिया है कि आप और आपके मित्र को जरा भी कश्ट नहो मज़े से लिहाब लेकर बैठिये टेली फून आपके सिराने रहेगा आप अपने दोस्तों के साथ में रजाए में बैठ सकेंगे और अगर आप बात करेंगे तो टेली फून आपके शिराने रहेगा आपके पास रहेगा वसंत ने उल्लास से आनन से खुशी से कहा वह मैं कहता हूं तुम तो तुम तो बेहद अच्छी हो अरताता आप बहुत अच्छी हो आपने आखिर मेरे सिध्धांतों को, मेरे विचारों को समझ लिया है, सीख लिया है इसलिए आप होत अच्छी हो मदुनिका, मैं स्वेम अपनी सेहलियों के साथ इसी लिहाप में बैठी रही हूं उन्हें कहा कि मैं आपकी बात ने करती आपके जाने के बाद मेरी सहलिया जब आई है तो इसी रजाई अर्थात कंबल के अंदर हम एक साथ बैट करके आनद लिया है हमने तो वसन ने आश्चर मिर्शित उल्ला से अचंबे भरे प्रसंता से उन्हें का सच मदो ने फिर कहा उसकी और प्रसंता की इच्छो की प्यार भरी दरश्टी से देखते हैं और चाय भी हमने यहीं पी है तो वसन भोत प्रसंत हो जाता है और खुशी से का वह वह मैं कहता हूँ तुम जीवन का रह से समझ पाई हो जीवन का भेद बाई तड़क बड़क में नहीं अंतर की दर्टा में अंतर की दर्टा में अमलब जीवन का जो रह से अंदर की है अंदर इंसान के अंदर आत्मिता होने चे प्रेम होने चे बाहर तो तड़क बड़क दिखा दी लेकिन अंदर प्रेम ही नहीं है वो किस काम का यदी हमारी प्रतिरोद सकती हमारी पावर ओप रेजिस्टेंस काईम है मदुनी कहा चाई भी अब आप ही यहीं पिया कीजेगा अपने नरम नरम बिस्तर पर मदुनी वसन से कहा कि आप चाई पीते हैं आपको चाई पीने के लिए टेबल कुर्षी पर जाने की आफ शकता ने है बलकि आप अपने इस नरम नरम बिस्तर पर चाई पानी पी सकते हैं नास्ता कर सकते हैं वसन तने अत्य दिक उल्ला से अत्य दिक परसंता से का वह वह अब इसी बात पर तुम मंगला से कहो कि मेरे लिए चाय का पानी रखे कि मैं बहुत खुश हो गया और इसी बात में मैं तुम्हे कहना चाहता हूँ कि इसी बात से कहो मंगला को कि मेरे लिए चाय का पानी रखे अर्था आप मुझे गरम गरम चाय बना के दे मदू ने अब तो आप नाराज नहीं है वह संत्र का आस्टरे से नाराज मदू आप इतने दिनों तक मन में गुसा रख सकते हैं ये मैंने स्वेप्न में नहीं सोचा था कि आप अपने मन में इतना गुसा रखते हैं कि जाने के बाद आपने पत्तर तक नहीं लिखा पत्तर नहीं लिखा और आज मुझे पता चला कि आप गुसा भी रखते हैं आप मेरे बारे में नहीं सोच सकते हैं मुझे आज पता चला मैं तो इसके बारे में सपने में भी नहीं सोच सकती वसंत और भी आस्त्रे से गुस्सा मदुने का दो महिने से आपने डंक से पत्तर तक नहीं लिखा दो महिने हो गए आपने मुझे डंक से पत्तर तक नहीं लिखा वसंत पर मैंने मदुने फिर उस बात को प्रकट करते हैं जी, मैं कुसल हूं, कुसल से हूं, अपनी कुसलता का पता देना इसे पत्र लिखना कहें, कहते होंगे बसंत, जोर से कहका लगाता है, जोर से हसता है तो तुम इसका कारण ये समझती हो कि मैं तुम से नाराज हूं अर्टात मैंने पत्र में ज़्यादा बातें नहीं लिखी तो आप इसका अंदाजा ये लगा रहे हैं कि मैं तुमसे नाराज हूँ मैं तुमसे खुश नहीं पगली तुमसे भी कोई कभी नाराज हो सकता है मदू पर दो पंक्तियां मदू पर आपने तुमातर दो पंक्तियां लिखी है तो वसंतर का दो पंक्तियां लिखने का भी अवकास मिल गया तो तुम इसकी को बहुत समझो अर्टात मैंने दो पंक्तियां भी लिखी है तो बहुत है क्योंकि मेरे पास में वक्त नहीं मदू ने का अच्छा आप चाकर हात मुँ धो लीजिए मैं चाय तयार करती हूँ वसंत्र का मैं कहता हूँ तुम कितनी तुम कितनी तुम कितनी अच्छी हो मदू अपनी बातों को सुनकर के प्रेम भरी बातों को सुनकर के मदू मुश्कराते हुए कहती है अच्छा अच्छा चलिए पहले हात मुँ धोकर कपड़े बदलिए वशंत ने फिर का ये फिर तुमने कपड़े बदलने की पक लगा ये अर्था फिर तुमने कपड़े बदलने की बात कर दी तो मदू ने जोर देकर का क्यों कपड़े ने एक रात और एक दिन गाड़ी में सफर करके आए हो मार की धूल सारे सरी पर पड़ी है चलिए चलिए जल्दी हात मूँ धोकर के कपड़े बदलिए मैं इतने में चाय तयार करती हूँ अर्टात आप जल्दी से कपड़े बदलिए इसनान आदी कर लो क्योंकि आप दो दिन से गाड़ी में सफर करे थे कितनी धूल लिमिट्टी गंदगी होती है आप इन कपड़ों को बदल लीजिए और इसनान कर लीजिए मैं आपके लिए चाय बना कर के लाती हूँ वसंत को इसनान घर के दरवाजे की और धखेल देती है के जावाफ श्नान करकिया और अपकड़े बदलो और नोकुरानी को आवाज देती है मंगला मंगला उनकी नोकुरानी थी मंगला दूसरे कामने के दरवाजें जहांक दिये जी बी बी जी मदुर्णी का सामान रख़वा लिया या नहीं मंगला ने कहा जी बीबी जी अताद बहार जो वसंत आये थे ने जिस तांगे में बैठ कर तुने का सामाय रखवा दिया कि जी बीबी जी मदूनी कहा ये ट्रे और प्यालियां उठा पानी तो चाय का ठंडा हो गया होगा बाबुजी इधर उधर हाथ मूँ धोने गए हैं मैं और पानी रखती हूँ इतने में ये पानी फैंकर चाय दानी और प्यालियां अच्छी तरह धो डाल मंगला ट्रे आदी उठा कर जाती है एक चमचा गिर जाता है वो जाती है तो एक चमचा उनके हाथ से नीचे गिर जाता है और जोर से आवाज होती है तो उस पे क्या कि तीके स्वर में मधुनी आवाज दी कुछ तीके स्वर में ये चमचा फिर फर्स पे गिरा दिया तुने बीच बार कहा है कि चमचा नए गिराया कर फर्स पर चिप-चिप होने लगती है अब ट्रे बहार रखकर इस जगव को गीले कपड़े से धो डाल वसंत ने का स्नानगर से अरे भाई साबुन कहां है अर्थात वो बीच में इते दिन से नहीं थे उनको साबुन नहीं मिल दा था मधुनी का द्यान से देखिए वहीं तक्ति पर पड़ा है वसंत ने का वहीं से और तोलिया मधु हात मुध हो आईए और इदर कमरे में सुका नया तोलिया लेकर पहुंच लीजिए मंगला कपड़े का टुकड़ा भिगो कर लाती है और चुपचाप फर्ष साप करने लगती है तू तू फर्ष साप करके चाय दानी और प्यालियां धो डाल और मैं पानी रखती हूं चाय का रसोई दर्वाजे से चली जाती है और संथ हात मुँ धो करके कुट्टे की आस्तिन चड़ाई गुन गुना तावाता है अर्टा तो स्नानगर में जाता है हात पे धो लेता है और कुट्टे की आस्तिन बाजु चड़ा लेता है और गुन गुना तावा गाना गाता वाता है ज्ञूलूूं मेरा जिया डूलारी कि इसको बोलते है जूले पर बैट कर के मैं जूलूू। गानते हैं तो वो गाने गाने लगता है और पिर उसके पसात तोले की आउसकता पढ़ती है और अपने ध्यान में मगने कुर्शी की पीट पर पड़े उस तोले से मूँ पोंचे लगता है जिस से सुरोड चिंती हाथ मूँ पोंच कर गई है कहने का मतलब वो अपने गाने में वेस्ट हो जाता है उन्हें देखा नहीं वहां सुरोड चिंती कुछ समय पहले आई थी चाय नास्ता करके वो हाथ मूँ पोंच करके चले गई थी और तोलिया उन्हें टेबलिया कुर्शी पर रख दिया वो अंदर से बातरूम से आया और उन्हें उससे मूँ पोंच लिया मूँ पोंचे लगे इत्ती देर में क्या कि मदू का धान उधर जाता है और फिर उन्हें डाटना चालू कर और अपने ध्यान में मगन कुर्शी की पीट पर पड़े उस तोले से मूँ पोंचन लगता है जिस से सुरूर चिन्ती हाथ मूँ पोंच कर गई हैं मदू रसोई खाने से ये केतली कैसी बना रखी है मनों तो मेल जमा कर रखें पेंदे में अर्तात वो मंगला को डाटती इसमें दुनिया बर का कच्रा जमा है मेल जमा है इसको साप क्यों नहीं करती केतली हाथ में ले आ जाती है तुझे कभी बरतन साप करने आए मंगला और तु यहां इतने दिनों गरे रहते वे तुम्हें डंक से बरतन भी साप करने नहीं आए इस तरह से क्या है कि मंगला को मदू डाट रहे, कितनी बार का है कि सफाई का अचानक वसंत को सुरो वाले तोले से मू पोंच ते देखर लग बखचीती वे, अतात वो सुरो चिंती जो जिस तोले से मू पोंच करके गए थे उस तोले से वसंत है, मू पोंच रहा था और उसको मुँ पोंचतावा देखा करके जोर से चिला करके उसने कहा ये सुका नया तोलिया लिया है आपने अरे भाई आप बातरूमे से आएं तो आपको सुका नया तोलिया लेना चेह था आपने सुका नया तोलिया लिया है मैं पूंचती हूँ आप सुक्य और गीले का तोले में भी तमिज नहीं कर सकते भाई जैसे आप कुर्षी पे जो तोले अपड़ा है ये पहले सी गीला था या आपके दौरा गीला हुआ है इसमें गीले और सुक्य का अंतरा आप नहीं कर सकते अभी तो सुरोर चिन्ती चाई पीकर इस तोले से हाथ पहुँच कर गई है अभी अभी सुरोर चिन्ती आई थी और इस से सुरोर चिन्ती चाई पानी पीने के पर साथ हाथ और मौ पहुँच करके गई है वसंद गब्रहुट प्रन्तु नए अर्टात नए दिख रहा है मदू नहीं का नए तॉलिया उदर कमरी में टका है वसंद नहीं कहा ओ ये कमपकद तॉलिया मुझे ध्यानी नहीं रहता वास्तम में दोनु तॉलिय साफ हैं मुझे मुझे ऐसा लगा कि तोले तो साफी है मदू जी साफ है जरां आँख खोल कर देखिए गीले और सूके अर्थात मदू के कहने का भावरत है कि आप गीले और सूके में फरक नहीं कर सकते जैसे ही तोले आपने लिया तो कम से कम आपको ये तोबसे देखना चाहिए था कि तोलिया गीला है इस तोलिया गीला है तो मुझे पूछना चाहिए था कि तोलिया गीला कैसे हुआ तो सचाई का पत्ता लग जाता किन्तु वसंत ने उसके बारे में नहीं पूछा और तो गाना गाते वे गीत गाते वे बातरूम से आये और उन्होंने उतो लिए उठा करके मुँ पूँच लिया और पूँचने के बाद जैसे उचने पूँचते वे देखा मदू ने देख लिया मदू ने डाटना चालू कर वसन ने का मैंने एनक उतार रखिये और एनक के बिना तुम जानती हो हमारी दुनिया किस क्यानी हसे इसता है और बहना बनाते का कि मैंने एनक उतार रखिये और तुम तो जानती हो एनक के बिना मुझे कुछ दिखाई नहीं देता मदू जी आपकी दुनिया ने जाने जी आपकी दुनिया जाने आप किस दुनिया में रहते हैं अब तो एनक नहीं एनक हो तो कौन सा आपको कुछ दिखाई देता है उन्होंने कहा कि मैंने एनेक उतार रखिये अभी मैंने एनेक नहीं पहन रखी ऐसी स्थिति में मुझे दिखाई नहीं देता तो मदुने कहा अरे आपके आप जब एनेक पहन रखे हैं तब आपको कौन सा दिखाई देता है वसंत ये सुनने में तुमने फिर मुँ लटका लिया नाराज आपको कुछ दिखाय देता है मुँ फुला कर धम से कोच में धस जाते अंदर चले जाते है वसंत ने फिर का ये तुमने फिर मुँ लटका लिया नाराज हो गए क्या मदु व्यंग से हस कर नहीं मैं नाराज नहीं वसंत ने चिला कर कहा तुमारा खयाल है मैं इतना मुर्ख हूँ ये नहीं पैचान सकता परदा गिरता है इस प्रकार से ये पाट संपन की और जाता है कहने का मतलब मैं इतना मुर्ख हूँ पहचान था नहीं वो कहाए कि थोड़ी लापरवा थी वसंत थोड़ा लापरवा था इन चीजों को बारी किसे नहीं देखता मदू इन बातों पे भोछ ज़्यादा गेरा ध्यान रखती थी जिसके कारण भूल से पको गलती नहीं हो अगर उनसे थोड़ी भी भूल से गलती हो जाती तो मदू उसको डाटने का प्रियास करती थी वो अपने जीवन में सफाई भोछ पसंद करती थी वो मान भी रही थी कि मैं इनको कुछ बोलो नहीं कि फिर भी क्या है कि थोड़ी शी गलती करने पर मदू नहीं उनको डाटने का प्रियास किया आज ये पार्थ आपका संपन होता है थेंक्यू, ओके, धन्यवाद